अरे मोन दादा आप साप करते रहोगे और लोग कच्रा करते रहेंगे अरे कुछ ने होगा इस देश का देखा है हाँ हो सकता है बस थोड़ी और सफाई करने पड़ेगी कैसे यह अपका खत आया है किसका है किसे भारत ने भेजा है भारत हमारा गाव में तो कोई भारत है नहीं मैं किसी भारत को नहीं जानती बड़ लोग शायद कोई पहचान वाला हो सदर प्रणाम शायद आप मुझे पैचानते नहीं हो पर मैं आपको जानता हूँ बहुत करीब से कई बार कई जगह ओपर हम मिल भी चुके और हर मुलाकात एक याद बनती के याद है जब वह मिश्रा की बीवी जब तो इसे एक वुड़ा फेक रही थी तब आपी ने तो उसे डटा था कांधी चौराय के सामने वाली दिवार पर जब आदमी थोग रहा था तब आप ही ने तो उसे रोका था किसी दूसरे ने फेका हुआ कच्रा जब आपने उठा कर कच्रे के डिब्बे में डाला था न तब मुझे बड़ा गर्ब महसूस हुआ था कि आज का नौजवान भी मेरी इतनी कदर करता है आपके बहुत असने मुझ पर नहीं तो बला कौन सो च्टा है इन चोटी-चोटी बातों के बारे में मैं शुकर गुजारू आपका मेरी इतनी इज़त करने के लिए मैं शुकर गुजार हूँ मेरी तरक्की के खातिर आपके इस चोटे कदम के लिए मैं शुकुर गुजारू मुझे महान बनाने के लिए आपका प्रीय भारत सच मत बताओ मौन दादा मतलब मुझे नहीं लगता कि इतनी आसानी से मुबरको मौन दादा अरे अपना दिल साफ हो रहा है हाँ पर आउरे खत देना बाकी है अब कौन यह आपका खत आया है किसी भारत में बेजा है हुआ है हुआ है